हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है हमारे c tech channel में। फ्रेंड्स, यदि आप Microsoft Excel यूज करते हैं और आप lic agent हैं तो अपने कस्टमर का डेटा को मैनेज करना चाहते हैं तो आप काफ़ी आसानी तरीके से Excel में LIC premium due date auto reminder बना सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो कंटिन्यू करते हैं और इस वीडियो में आपको बताते हैं कि किस तरह से आप LIC premium due date auto reminder बना सकते हैं। तो हमारे पास Excel ओपन है और Excel में सबसे पहले हम यहाँ से कुछ सेल को मर्ज कर लेंगे या फिर बाद में मर्ज करेंगे, ठीक है। हम यहाँ से टाइप करते हैं सीरियल नंबर। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर हम लिखते हैं पॉलिसी नंबर, यहाँ पर लिखते हैं name of policy holder, mobile number, sum insured रुपये जितने का पॉलिसी है, प्रीमियम टर्म के प्रीमियम टर्म क्या है, प्रीमियम रुपये पहले लिख देते हैं फिर प्रीमियम टर्म लिखेंगे, policy start date, next due date और साथ में लास्ट में हम लिखेंगे स्टेटस कि वो जो क्लाइंट है हमारा एक्टिव है या नहीं। स्टेटस सबको सेलेक्ट कर लेंगे और इसको यहाँ से ऑटो सेलेक्ट कर देंगे, ऑटो एडजस्ट कर देंगे। तो इतना फ्रेंड्स हमारा टाइप हो गया। अब इसे हम यहाँ से बॉर्डर दे देते हैं, कलर जो भी कलर आपको फिल करना है आप यहाँ से कलर फिल कर दीजिए। यहाँ भी इस तरह से सेलेक्ट करके इसे मर्ज कर देते हैं या फिर यहाँ पर एक और इंसर्ट कर लेते हैं और इसमें हम टाइप करते हैं मर्ज करके LIC premium due date auto reminder, size यहाँ से हैवी कर लेंगे, बोल्ड। अब फ्रेंड्स हम इसमें कुछ नीचे डेटा टाइप करेंगे, बाद में इसमें फार्मूला वगैरह लगाएंगे। तो डेटा हम यहाँ पर टाइप कर लेते हैं, तो सीरियल नंबर वन। वैसे आप बहुत सारा डेटा इसमें टाइप कर सकते हैं, जितना आप नीचे को टाइप करना चाहते हैं कर सकते हैं। हम एक पॉलिसी नंबर एग्जांपल के लिए टाइप कर देते हैं। यहाँ पर नेम ऑफ पॉलिसी होल्डर, साथ ही फ्रेंड्स उसका मोबाइल नंबर, sum इंश्योर्ड रुपये कितने, कितने लाख का पॉलिसी है। आप चाहे फ्रेंड्स तो इसको थोड़ा सा साइज छोटा करके और इसे सेलेक्ट करके यहाँ से रैप टेक्स्ट कर सकते हैं, तो थोड़ा कम ही जगह में आपका ये एडजस्ट हो जाएगा। प्रीमियम कितने का जाता है, तो फ्रेंड्स हम प्रीमियम आप यहाँ पर टाइप कर लेंगे। आपको पता होगा कि प्रीमियम कितने का है यदि आप इंश्योरेंस कर रहे हैं तो। तो सेंटर कर लेते हैं।
प्रीमियम फ्रेंड्स टर्म क्या है, जैसे कि हाफ ईयरली है, ईयरली है, क्वार्टरली है या मंथली है। यदि हाफ ईयरली है तो यहाँ पे हम टू टाइप करेंगे, यदि मंथली है तो हम यहाँ पे वन टाइप करेंगे, यदि क्वार्टरली है तो यहाँ पे फोर टाइप करेंगे, यदि ईयरली है तो हम यहाँ पर ट्वेल्व टाइप कर देंगे। तो हम फ्रेंड्स यहाँ पर जैसे मान लेते हैं कि क्वार्टरली है तो हम यहाँ पर फोर टाइप कर लेते हैं, ठीक है। पॉलिसी स्टार्ट डेट, जब भी पॉलिसी स्टार्ट हुआ उसका डेट हम टाइप कर देते हैं, तो हम टाइप कर देते हैं। नेक्स्ट ड्यू डेट का हमें फार्मूला लगाना है और स्टेटस का भी हम फार्मूला लगा लेंगे। इसको हम इस तरह से सेलेक्ट कर लेते हैं और यहाँ से बॉर्डर कर देते हैं। तो फ्रेंड्स हम यहाँ पर एग्जांपल के लिए दो तीन चार डेटा और टाइप कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स हमने यहाँ पर फाइव लोगों का और डेटा टाइप कर लिया, फोर्थ लोगों का। इसके बाद में इसे हम सेट करेंगे, थोड़ा कलर वगैरह सेट कर लेते हैं। फ्रेंड्स अब हम यहाँ पर डेटा टाइप कर लेते हैं, जैसे आप बना लेते हैं, कलर फिल कर लेते हैं वाइट और देते हैं आउटसाइड बॉर्डर, ठीक है। इसमें हम टाइप करते हैं, यहाँ से इसको मर्ज कर लेते हैं और इसमें टाइप करते हैं policy, policy premium due for this month, इस महीने कितने पॉलिसी ड्यू है। तो ये डिटेल आपका यहाँ पर शो कर जाएगा। इसको बोल्ड करके साइज छोटा करना है तो कर लीजिए। इसके बाद में हम यहाँ पर इसे भी कलर फिल करके आउट बॉर्डर दे देंगे और यहाँ पर हम टाइप करेंगे एक्टिव, कि कितने लोग एक्टिव हैं, और यहाँ पर हम टाइप करेंगे फिल करके, फिल करके यहाँ पर आउट बॉर्डर दे देते हैं और यहाँ पर टाइप करते हैं इनएक्टिव और इसमें हम इसको सेलेक्ट कर लेते हैं, फिल कर लेते हैं आउट बॉर्डर, इसको साइज थोड़ा सा बढ़ा देते हैं और इसमें हम टाइप करते हैं डेट, कि आज का डेट क्या है, ठीक है। सभी को बोल्ड कर देते हैं, यहाँ से सेलेक्ट करके सबको बोल्ड कर देते हैं, कंट्रोल एस से सेव, ठीक है। इसका साइज थोड़ा सा कम कर लेते हैं और इसमें कलर फिल कर देते हैं ग्रीन, ओके। अब हमारा जो फ्रेंड्स शीट है वो कम्प्लीटली तैयार है। अब इसमें हम डेट पे सबसे पहले is equal to today का या फिर नाउ का, today bracket start and close से फार्मूला लगा देते हैं। तो टुडे का फार्मूला इस पर लग गया। और फ्रेंड्स हम यहाँ पर स्टेटस पे एक्टिव और इनएक्टिव का ड्रॉप डाउन बना लेते हैं। तो इसके लिए चलते हैं डाटा पर, डाटा वैलिडेशन, डाटा वैलिडेशन, और यहाँ पर एनी वैल्यू की जगह पे जाते हैं लिस्ट और यहाँ पर टाइप कर देते हैं एक्टिव, एक्टिव कॉमा इनएक्टिव और ओके कर देते हैं और डबल क्लिक करके यहाँ से ड्रॉ कर लेते हैं ऐसे, ठीक है। तो सब में एक्टिव इनएक्टिव आ जाएगा, तो सबको एक्टिव कर देते हैं।
Active inactive friends filter करने काम आएगा, जिसे सिर्फ एक्टिव वाले लिस्ट शो करेगा, फिर इनएक्टिव वाले लिस्ट शो करेगा। अब नेक्स्ट ड्यू डेट का फार्मूला यहाँ पर लगाते हैं कि नेक्स्ट ड्यू डेट कब आने वाला है। तो फार्मूले फ्रेंड्स यहाँ पर टाइप करते हैं इज इक्वल टू, सबसे पहले यहाँ पर डेटा देख लेते हैं, पहले फार्मूला की लेफ्ट से टाइप करते हैं, इसे साइड ले लेते हैं इधर साइड में, और यहाँ पर टाइप करते हैं is equal to E date, E date bracket start, start date select कर लेंगे। देखिए यहाँ पर आ गया ई डेट के बाद में स्टार्ट डेट का ऑप्शन आ गया, तो start date comma bracket start. अब ट्वेल्व मंथ के हिसाब से लेना है तो ट्वेल्व यहाँ पर टाइप करके डिवाइड जी फाइव, तो हमें इससे डिवाइड करना है, ठीक है, इससे तो G five bracket close into round up, round up bracket double start करेंगे यहाँ पे, फिर लगाएंगे टू डे ब्रैकेट स्टार्ट कर क्लोज कर देंगे, माइनस एच फाइव, फिर से हम इसे सिलेक्ट कर लेंगे, H five bracket close half and round bracket start तीन सौ पैंसठ डेज डिवाइड जी फाइव, हम फिर से इसे सिलेक्ट करेंगे, comma zero bracket close comma zero double bracket close enter. तो यहाँ पे फ्रेंड्स कहीं ना कहीं गलत हो गया, हमें यहाँ पर हाफ एंड डाल कर लेते हैं, तो फार्मूले में कहीं ना कहीं ज़रूर मिस्टेक हो गया है। ओहो, तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो हमने डेट टाइप किया है ये दो हज़ार एक टाइप किया हुआ है, इसीलिए वैल्यू आ रहा है यहाँ पर। तो हम यहाँ पर कर देंगे दो हज़ार उन्नीस या फिर दो हज़ार दो हज़ार उन्नीस टाइप कर देते हैं। और यहाँ पर जो डेट फॉर्मेट है यहाँ पर रखेंगे हम शॉर्ट डेट, ठीक है, इस तरह से, और सेंटर कर लेते हैं। बाकी डेट सही है, यहाँ से डबल क्लिक करके इसके सब पे अप्लाई कर देते हैं। यहाँ पे डेट गलत था इसलिए यहाँ पर इनवैलिड आ रहा था, फार्मूला बिल्कुल सही है। यहाँ पर हम चेंज करके भी देख सकते हैं। तो फ्रेंड जो आपका प्रीमियम टर्म रहेगा उसके हिसाब से यहाँ पर आपका नेक्स्ट ड्यू डेट शो करता रहेगा, बस डेट आपका यहाँ पर स्टार्ट डेट सही होना चाहिए फ्रेंड्स। और इस मंथ जिसका जिसका भी ड्यू डेट रहेगा उसका हाईलाइट हो जाए, डार्क हो जाए, इसके लिए हम सेलेक्ट करके जाएंगे होम और यहाँ पर जाएंगे कंडीशंस पे, हाईलाइट सेल रूल्स, और यहाँ पर जाएंगे ए डेट अकॉर्डिंग, ठीक है। ए डेट अकॉर्डिंग पे जाकर आपको जैसे भी आपको वीक के हिसाब से देखना है, नेक्स्ट वीक के हिसाब से देखना है, लास्ट मंथ के हिसाब से देखना है या फिर दिस मंथ के हिसाब से देखना है, तो आप अपने सेलेक्ट कर लीजिए और ओके कर दीजिए।
तो इस महीने जिसका जिसका भी किस्त लगने वाला होगा, जिसका जिसका भी पेमेंट लगने वाला होगा lic किस्त, तो उसका उसका यहाँ पर आपका हाईलाइट हो जाएगा कि इस महीने इतने तारीख का इनका पेमेंट पॉलिसी का जो भी है installment लगने वाला है। तो फ्रेंड्स हमारा इतना कंप्लीट हो गया। अब हमें ऊपर वाले फार्मूले को कंप्लीट करना है। उससे पहले हम यहाँ पर जो डेट है, इस डेट का हम यहाँ पर एक फार्मूला बना लेते हैं। इसमें इसको हाइड कर देंगे, ज़रूरत नहीं है, इसे हाइड कर देंगे, फिलहाल अभी के लिए यूज़ करते हैं। तो ये हाइड हो जा रहा है तो इसको थोड़ा सा ओपन कर लेते हैं, बाद में कम कर लेंगे। तो is equal to month bracket start, और इसे सेलेक्ट करेंगे इस मंथ के डेट को, and one bracket close enter. तो ये बता देगा कि ये जो महीना चल रहा है, ये मंथ जो चल रहा है, ये कौन सा मंथ चल रहा है, तो सेवन्थ मंथ चल रहा है, तो यहाँ पर सेवन्थ शो हो गया। अब इसे हम यहाँ से छोटा कर देते हैं, बाद में फिर और हाइड कर देंगे इसे, इसकी ज़रूरत नहीं है प्रिंट पे। अब यहाँ पर फार्मूला लगाते हैं। तो फार्मूला लगाने के लिए फ्रेंड्स सिंपल है, is equal to sum bracket start double minus bracket start month, फिर से ब्रैकेट स्टार्ट, और हम ड्यू डेट जो नेक्स्ट ड्यू डेट है सभी को सिलेक्ट कर लेंगे। सभी को सिलेक्ट करने के बाद में ब्रैकेट क्लोज इजकल टू इसे सिलेक्ट करेंगे जो अभी हम फार्मूला लगाए थे सेवन को, मंथ को, और डबल ब्रैकेट क्लोज करेंगे क्योंकि डबल ब्रैकेट ओपन हुआ है। और फ्रेंड्स हम यहाँ पर टाइप करेंगे कंट्रोल शिफ्ट एंटर। तो देखिए यहाँ पर दो पॉलिसी इस महीने पेंडिंग है या ड्यूज है, इसलिए यहाँ पर शो करने लग गया। ओके, आप ध्यान रखिएगा कंट्रोल शिफ्ट एंटर जरूर प्रेस कीजिएगा। यदि हम इसमें चेंजेस करते हैं, जैसे हम करते हैं यहाँ पर फोर के जगह पर फाइव कर देते हैं तो यहाँ पर आपका वन हो जाएगा। कंट्रोल जेड से फिर से वैसे ले लेते हैं, कंट्रोल एस से साथ में सेव कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स इसको क्लिक करेंगे तो देखिए कंप्लीट फार्मूला इस तरह से, लेकिन जो आपका ब्रैकेट लगा हुआ है ये ऑटोमेटिक लग जाएगा कंट्रोल शिफ्ट एंटर से। तो फ्रेंड्स हम यहाँ से बाहर क्लिक कर लेते हैं और यहाँ पर एक्टिव कि कितने एक्टिव है इस पर फार्मूला लगाते हैं, तो इजिकल टू काउंट लगाते हैं, C O U N T count if bracket start, और यहाँ से इसे सिलेक्ट कर लेते हैं, कॉमा इन्वर्टेड कॉमा एक्टिव लिखते हैं, bracket close and bracket close, comma close and bracket close enter. तो फाइव एक्टिव है, यहाँ पर शो कर जाएगा। इसे हम ग्रीन में बदल देते हैं, इसमें फार्मूला लगाते हैं, सेम फार्मूला लगाएंगे, is equal to count if bracket start range comma inverted comma inactive, क्लोज एंटर, तो जीरो है, यहाँ पर इसको रेड रखेंगे। अब यदि किसी को हम यहाँ से इनएक्टिव करते हैं तो यहाँ पर वन शो हो जाएगा। तो फ्रेंड्स जो सीट है वो कंप्लीट हो गया। इस पे हम एक और चीज़ करेंगे, सभी को सेलेक्ट कर लेंगे। सेलेक्ट करने के बाद में कंट्रोल टी से टेबल में कन्वर्ट कर देंगे। इससे होगा क्या कि नेक्स्ट टू नेक्स्ट डेटा जब भी इस पर टाइप होगा, और फ्रेंड्स हम यहाँ पे क्लिक करके और इससे यहाँ से ग्रीन ही कर देंगे और इसका साइज थोड़ा सा और कम कर देंगे। हमने डेटा को डिलीट नहीं किया, सिर्फ उसका कलर चेंज किया है। और फ्रेंड्स यहाँ पे फ़ायदा क्या हुआ कि यदि आप सिर्फ एक्टिव यूजर का देखना चाहते हैं तो क्लिक करके सिर्फ एक्टिव पे इनएक्टिव को हटा दीजिए तो सिर्फ एक्टिव वाला शो करेगा। यदि आप सिर्फ इनएक्टिव को देखना चाहते हैं तो यहाँ से आप इस तरह से फिल्टर कर सकते हैं, इस तरह से, ठीक है। आप जितने भी टर्म वाले को देखना चाहते हैं, फोर मंथ वाले को ओनली देखना चाहते हैं तो सबको अनचेक कर लीजिए, सिर्फ फोर्थ को रखिए तो सिर्फ फोर्थ का शो करेगा। ये तो आपको पहले से ही पता होगा। सेलेक्ट ऑल कीजिए तो सबका डेटा शो करने लग जाएगा। तो इस तरह से फ्रेंड्स आप अपने क्लाइंट को डेटा को काफ़ी ईजी तरीके से मैनेज कर सकते हैं और आपको सीट रिमाइंड कराता रहेगा कि किसका किसका इस मंथ प्रीमियम लगने वाला है। तो फ्रेंड्स बताइए कि आप लोगों को यह वीडियो कैसा लगा। यदि अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप और फेसबुक। तो फ्रेंड्स मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।